Supriya Shrinate जी, हिंदुस्तान को Bharat Jodo yatra की जरूरत है या फिर आप ये दिखाना चाह रहे हैं कि इंडिया में तो आग लगी हुई है?
नहीं, हम ये नहीं दिखाना चाह रहे हैं, हम ये बताना चाह रहे हैं कि भारत को जोड़कर रखने की, संजोने की, हौसलों को बुलंद करने की जरूरत क्यों है। और मुझे लगता है उसके काफी सारे कारण हैं। मैं तीन कारण मूलतः है। पहला कारण है जिस तरह की बेरोजगारी और जिस तरह की महंगाई से युवाओं का और लोगों का हौसला टूटा है, मुझे लगता है उस हौसले को, सपनों को संजोने की जरूरत है और इसलिए Bharat Jodo yatra जरूरी है। मुझे लगता है जिस तरह की आर्थिक असामान्यता, और ये तो हम नहीं, ये तो अब आरएसएस के जो बड़े-बड़े नेता हैं वो इसकी बात कर रहे हैं, नितिन गडकरी जी इसकी बात कर रहे हैं, तो सिर्फ विपक्ष नहीं कह रहा है, मुझे लगता है वो सजोने के रखने की जरूरत है। और अंततोगत्वा मुझे जरूर लगता है कि इस देश के ताने बाने के साथ जो खिलवाड़ किया जा रहा है, चाहे वो धर्म के नाम पर हो, चाहे वो जाति के नाम पर हो, चाहे वो राज्य को लेकर हो, चाहे वो भाषा को लेकर हो, मुझे लगता है उस टूटे हुए जो एक फैब्रिक होता है उसको जोड़कर सजोकर उस ताने बाने को मिलाकर रखने की जरूरत है।
इस फैब्रिक के किस हिस्से में कितने टांके पड़ेंगे ये किस आधार पर तय किया गया है? डेढ़ सौ दिन की यात्रा है, केरल में अट्ठारह दिन, कर्नाटक राजस्थान में इक्कीस इक्कीस दिन, तेलंगाना में तेरह दिन, महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में सोलह सोलह दिन। ये किस आधार पर सुप्रिया जी तय किया गया है? ये ज्यादा, हाँ, उत्तर प्रदेश में दो दिन, मतलब आपकी जहां पर केरल में भीड़ जुट जाएगी ताकि शुरुआत एक धमाके से हो जाए, इसलिए किया गया।
और उत्तर प्रदेश में दो दिन।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अब करीब करीब एक महीना हो जाएगा इस यात्रा को और करीब 600 किलोमीटर से ऊपर यह यात्रा चल चुकी है। शुरुआत कन्याकुमारी से हुई और जाना कश्मीर है, तो एक पर्टिकुलर रूट तय हुआ है। मुझे लगता है वो रूट बहुत सारी चीजों को मद्देनजर रख के तय हुआ है, चाहे वो नेशनल हाईवेज पर चलना हो, चाहे वो कहीं-कहीं गांवों में जाना हो, चाहे कहीं पर पगडंडी पर चलना हो। मुझे लगता है बहुत सोच समझकर एक रूट बना है और उस रूट के चलते हाँ कुछ राज्य छूटेंगे और कुछ नहीं छूटेंगे। तीस राज्यों में जाना संभव नहीं था, इसलिए बारह राज्य और दो यूनियन टेरिटरी को हम कवर कर रहे हैं। जरूर कुछ राज्य छूटेंगे, लेकिन क्या उन राज्यों के मुद्दे छूट रहे हैं? बिल्कुल नहीं।
मुझे आपकी बात पर शक हो रहा है और वो इसलिए क्योंकि बात दिनों की, आप कह रही हैं ये रास्ता है, ठीक है, मैप हम भी दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को, ये रास्ता है, आप कितने दिन कहां पर रुकेंगे तो आपके हाथ में था। ये तो आप हमेशा कह देते हैं कि वो तो हम रूट तय करेंगे, रूट आप ही तय करेंगे, लेकिन आपकी प्राथमिकता दिखती है। गुजरात बगल में है, कितना सा डिटोर था, चुनाव है वहां पर, लेकिन जहां जहां उम्मीदें हैं वहां से होते हुए गुजर रहे हैं ज्यादा दिन, और जहां पर नहीं है वहां पर सोच रहे हैं टच कर लें, कहीं लोग ऐसा ना कहे कि यूपी गए ही नहीं।
अंजना जी, अगर मैं आपकी परमिशन से आप ही के इस मैप पर मैं बात कर लूं, हम एनजीओ तो है नहीं, हम तो राजनीतिक दल हैं और जो कर रहे हैं उसका राजनीतिक,
लीजिए, तो एनजीओ के साथ क्यों कर रहे हैं यात्रा? Congress का, Congress का चिन्ह नहीं है, Congress की का आयोजन नहीं है।
अगर एनजीओ हमारे साथ, बहुत अच्छी बात आपने करी, बिल्कुल अच्छी बात आपने करी।
अगर कोई हमसे जुड़ना चाहता है, वो भाजपा के नेता भी हो सकते हैं, आके हमसे जुड़े। जिस तरह से बेचारे उद्वेलित और परेशान कोई कोई पॉकेट्स में दिख रहे हैं।
पर अमेठी ने रुसवा किया इसलिए यूपी में दो दिन है। क्या असल सवाल पे आइए ना, अमेठी ने राहुल गांधी को रुसवा किया, वहाँ कैसे ज़्यादा दिन बिता सकते थे?
नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता। ऐसे तो बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पर हमारी सरकारें नहीं है, तो वो रुसवा किया इसलिए वहाँ जा रहे हैं, ऐसा नहीं है।
पर सीधी चोट लगी ना अमेठी की।
मुझे लगता है नहीं, मुझे नहीं लगता सीधी चोट का होता है, मुझे लगता है राजनीति में यह सब चलता है। राजनीति में आप कभी जीतते हैं कभी हारते हैं।
इस बार आरोप आप लोगों पर लग रहे हैं कि जितनी तस्वीरें निकल कर आ रही हैं, ऐसा लग रहा है कि खास करके तैयार की गई हैं। और एक खास वीडियो जो है, जो हम चलाना चाहेंगे जरा, राहुल गांधी का, बारिश में भीगते हुए बोल रहे हैं।
बिल्कुल।
कन्याकुमारी से कश्मीर तक ये यात्रा चलेगी। गर्मी, तूफान, ठंड इस यात्रा को नहीं रोकने वाली। और इस नदी में आपको नफरत, हिंसा, ये चीजें नहीं दिखाई देंगी।
तो ये बड़ा अच्छा विजुअल तो था, पर इसका असर कहाँ तक पहुँच पाएगा?
आपने एक बड़ी अच्छी बात कही, ये बड़ा अच्छा विजुअल था, ये देश का नजारा है। और मुझे इस बात की खुशी है कि आज हम जो लोगों से जुड़ रहे हैं, और उसका जुड़ने का भी कारण है क्योंकि हमारे विपक्ष की बात को आज मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखा रहा है। इक्के दुक्के लोग हैं जो दिखाते हैं, मुद्दों की बात नहीं हो रही है। और जब हम जनता से जुड़ रहे हैं तो आपको लगता है कि हर चीज हम कोरियोग्राफ कर सकते हैं जैसे मोदी जी कर सकते हैं? नहीं, वो तो प्रभु हम हाथ जोड़ के कह रहे हैं, हर मोमेंट सांस लेने से लेकर उठने तक हम कोरियोग्राफ नहीं कर सकते। मुझे लगता है जिस तरह से जनता जुड़ रही है, चाहे इस बच्ची का लेस बांधना हो, चाहे कन्हैया जैसा बन के ये बच्चा हो, चाहे वो हिजाब में बच्ची हो जिस पर BJP ने आफत करी, मुझे लगता है ये नेचुरल मोमेंट्स है। आज सोनिया जी चली और उनका जब जूते की लेस खुल गई तो अगर राहुल गांधी जी उसको झुककर वो कर रहे हैं, उनको पता भी नहीं था कि उनके ऊपर कैमरा है कि नहीं, और था भी नहीं। हमारे एक वॉलंटियर ने वो फोटो हमें भेज दी और मेरा ये डिसीजन था कि हाँ हमें इसे लगाना चाहिए क्योंकि एक माँ है वो। मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में बहुत प्यार है और प्रेम है और वो हमें बहुत मिल रहा है इस यात्रा पर, और उसी के कारण भाजपा में जो बौखलाहट है, जो घबराहट है, चाहे चुने हुए मुख्यमंत्री अब शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, चाहे मंत्री साहिबा खुद सफेद सपाट कैमरे पर झूठ बोल रही हो, चाहे ट्रोल आर्मी पीछे पड़ जाती हो, चाहे एक पांच साल की बच्ची के चेहरे में नफरत नजर आती हो, ये BJP की घबराहट है। मुझे ऐसा लगता है इस देश के लिए ये घबराहट और डर बहुत जरूरी है।